मूवी की शुरुआत में हमें एक लड़का दिखाया जाता है, जो कि बहुत ही टेंशन में रहता है और एक बॉक्स खोलने की कोशिश करता है। अगर वो बॉक्स नहीं खोल पाया तो उसकी मौत हो जाएगी और वो बॉक्स एक कोड से ही खुल सकता है। तो वह किसी तरह उस बॉक्स को खोल लेता है और उसमें से एक चाबी मिलता है और उस चाबी को एक ताले में लगाना रहता है और ताला खोलना रहता है और वो भी एक ही बार में खोलना रहता है। अगर वो नहीं खुला तो उसकी मौत हो जाएगी। तो वह हिम्मत करके एक ताले को वह चूज़ करता है और चाबी लगा के खोलता है, लेकिन वो ताला खुलता नहीं है। तभी उसी ताले से एक कील निकलता है और उसके हाथ में चुभ जाता है। तब उसके बॉडी से पूरा खून आने लगता है। उस कील में जहर मिला हुआ रहता है। तब वह तड़प तड़प के वहीं पे मर जाता है। तब हमें एक आदमी दिखाया जाता है जो कि ये सारा घटना देख रहा होता है और इस लड़के को ऐसी कंडीशन में वही पहुंचाता है। तब हमें पता चलता है कि इसका काम ही यही है, लोगों को escape room तक पहुंचाना और इनके साथ मौत का खेल खेलना, और ये ऐसा अपने मजे के लिए करता है। अगला सीन में हमें एक कपल दिखाया जाता है, नताशा और टाइलर, जिसमें टाइलर का बर्थडे रहता है और वो बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए अपने दोस्तों के पास जाते हैं। जब वो सारे दोस्त आपस में इकट्ठा होते हैं तो नताशा बर्थडे को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए escape room वाला खेल खेलना चाहती है, लेकिन नताशा को पता नहीं रहता है कि escape room क्या है। वो सोचती है कि एक नॉर्मल सा गेम है जो किसी को एक कमरे में बंद कर दिया जाता है और उसे कुछ क्लू ढूंढ के बाहर आना रहता है। लेकिन हम सबको पता है कि अगर वह क्लू नहीं ढूंढ पाया तो यह मौत का खेल बन जाता है, यानी उसका मरना तय है। तब सभी नॉर्मल गेम में सोच के वह खेल खेलने का सोचते हैं और इस खेल का कुछ रूल रहता है कि आप अपने साथ कुछ सामान कैरी नहीं कर सकते, मोबाइल, वॉच, पेन, पेंसिल कुछ भी नहीं, और escape room तक आपको आंख में पट्टी बंद के पहुंचाया जाएगा ताकि आपको पता न चले कि आप कहाँ हैं। अगला सीन में हमें दिखाया जाता है कि टायलर रूम में पहुंचा हुआ है और वह अपना आंख से पट्टी हटाता है। तब वह देखता है कि वह एक कमरे में बंद है जिसमें लाइट भी नहीं है। तब बगल में उसे एक लाइट का स्विच दिखता है। तब वह स्विच को ऑन करता है, लेकिन इसमें एक कैच रहता है। वो escape room का मास्टरमाइंड नताशा को पहले ही किडनैप करके एक साइड में रख लेता है और टाइलर या स्विच जैसे ही ऑन करता है नताशा की घड़ी की काउंटडाउन शुरू हो जाती है। इसका मतलब अगर यह काउंटडाउन खत्म होने से पहले वो बाहर नहीं निकल पाए तो नताशा मारी जाएगी। इधर एंडरसन और क्रिश्चियन को एक साथ बांधा हुआ रहता है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते और आपस में झगड़ते रहते। लेकिन क्रिश्चियन टाइलर को बहुत पसंद करती है। उसे पता है कि नताशा उसकी गर्लफ्रेंड है, फिर भी वह उसे पसंद करती है और उसके साथ फ्लर्ट करते रहते। इधर एंडरसन और टैबी को भी एक अलग कमरे में बंद किया हुआ रहता है। ये दोनों भी आपस में कपल रहते हैं और जैसे ही ये दोनों आंखों से पट्टी हटाते हैं तो देखते हैं कि एंडरसन के कमर पे एक अजीब सा ताला लगा हुआ रहता है जो कि कुछ पजल सॉल्व करने पर ही वो खुलता है। तब कुछ दिमाग लगा के ये दोनों उस ताले को खोल लेते हैं और उसी के बगल में एक और कमरा रहता है जिसमें कुछ ए वर्ड का कुछ स्पेलिंग लिखा हुआ रहता है। ये क्या है मैं आगे आपको बताऊंगा। तो ये दोनों वहीं पे रोमांस करने लगते हैं। फिर कॉनराड और क्रिश्चियन अपने हाथ में लगे ताले का चाबी ढूंढने लगते हैं। फिर टाइलर देखता है कि उसी के बगल वाला ही रूम में कर्ट और नताशा वहीं रहते हैं, लेकिन उसी के दरवाजे पे एक लॉक लगा हुआ रहता है जो कि कुछ कोड से ही खुल सकता है, लेकिन उसे खोलने के लिए कुछ क्लू ढूंढना पड़ेगा और किसी तरह क्लू ढूंढ लेते हैं और उस दरवाजा को वह खोल देता है। वो हथकड़ी खोलने के लिए भी कुछ क्लू रहता है जिसे वह ढूंढ के उस हथकड़ी के चाबी निकाल लेते हैं और क्रिश्चियन और कर्ड उस हथकड़ी से आजाद हो जाते हैं। फिर उन्हें अगला स्टेप में जाने के लिए भी कुछ क्लू ढूंढना रहता है। तो वह किसी तरह क्लू ढूंढते हैं और वह अगले दरवाजे को खोल लेते हैं जहाँ पे उन्हें एंडरसन और टैबी मिलते हैं। फिर अगला स्टेप में जाने के लिए उन्हें उस वर्ड में कुछ ऐसा टाइप करना होगा जो कि एकदम सही है, लेकिन इसमें एक कैच रहता है कि उस कमरे का दरवाजा बंद रहेगा तभी वह वर्ड टाइप हो पाएगा और आप अगले स्टेप पे जा सकते हैं। तब वह क्या वर्ड है इसको ढूंढने के लिए वह क्लू ढूंढने लगते हैं। तब वहाँ वह नताशा को देखते हैं एक टीवी पे जहाँ पे टाइमर चल रहा होता है और उसके कपड़े उतरे हुए रहते हैं और वह एक जगह कैद होकर रो रही होती है, लेकिन सबको लगता है कि यह कोई खेल का हिस्सा है और वह सभी इस बात को इग्नोर कर देते हैं। फिर वह सभी वह वर्ड को ढूंढने लगते हैं, यानी वह क्लू को ढूंढने लगते हैं जिसकी मदद से वह सही टाइपिंग करके वह नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ सकते हैं। और एंडरसन और टैबी वह अंदर रहते हैं और बाकी सभी बाहर क्लू ढूंढने लगता है। वह उसे क्लू मिल जाता है और वह सही वर्ड टाइप कर देते हैं, लेकिन तभी डोर लॉक हो जाता है और कर्ड को यह बात पता नहीं रहता है और वह दरवाजा खोलने का कोशिश करता है, लेकिन उसी समय चाबी टूट जाता है और वो लोग जो सही वर्ड टाइप किए थे वो भी एरर दिखाने लगता है। और जिस रूम में एंडरसन और टैबी रहते हैं वहाँ एक जहरीली गैस छूटने लगता है, लेकिन उन्हें पता नहीं रहता है और वह पजल सॉल्व कर लिए हैं बोल के वह आपस में किस करने लगते हैं, लेकिन तभी उन लोगों की चमड़ी गलने लगती है और उन लोगों की बॉडी पूरा गल जाती है और उनकी वहीं पे मौत हो जाती है। तब बाकी सबको एहसास होता है कि यह कोई गेम नहीं है, बल्कि वह escape room में फंस गए हैं, यानी रियल ट्रैप में वो फंस चुके हैं। अब वह पजल सॉल्व करेंगे तभी वह बाहर जा सकते हैं। और नताशा कोई मजाक नहीं कर रही, उसे सचमुच कैद किया गया है और उसका जो टाइमर चल रहा है, अगर वो टाइमर खत्म हो गया तो कंफर्म नताशा मारी जाएगी। तब वह सभी डर जाते हैं और वहां से जल्दी से जल्दी निकलना चाहते हैं। तब उसी रूम में पेपर के पीछे एक छोटा सा होल रहता है जिसके थ्रू वह निकलना चाहते हैं। वहां से क्रिश्चियन और टाइलर तो निकल जाते हैं, लेकिन कर्ड वहां पे फंस जाता है और वहां से एक कटर निकलता है और उसके बॉडी को बीचों बीच पूरा काट देता है। और फिर वह छेद से दोनों जैसे ही बाहर निकलते हैं तो शुरुआत से वो वही रूम में पहुंच जाते हैं। अब उन्हें एहसास होता है कि यह रूम उन्हें मारने के लिए ही बनाया गया है। तब उन्हें एक और दरवाजा मिलता है जिसका थ्रू वह पूरी तरीके से निकल सकते हैं, लेकिन उसे खोलने के लिए एक हैंडल को खींचना रहता है जो कि भालू के खाल के अंदर रहता है। और वो दरवाजा का खासियत ये रहता है कि जैसे ही वो हैंडल आप खींचोगे दरवाजा तो खुलेगा, लेकिन उसका मुंह बंद होने लगेगा और उसके अंदर से एक लोहा निकलेगा और आपका हाथ तोड़ देगा। लेकिन यह बात दोनों को पता नहीं रहती। तो पहले क्रिश्चियन उस दरवाजा को खोलने की कोशिश करती है, लेकिन वो खोल नहीं पाती है। तब टाइलर उसे खोलने की कोशिश करता है, तो वह जैसे जैसे ही दरवाजा खोलता है उस भालू का मुंह बंद होने लगता है और क्रिश्चियन का हाथ वहीं तोड़ देता है। तब टाइलर वहां से तो निकल जाता है, तो वह देखता है कि एक टीवी लगा हुआ है जिसमें नताशा पड़ी हुई है और वह उसकी आवाज सुन सकता है, उससे बात कर सकता है। तो वह नताशा पे गुस्सा होने लगता है कि तुमने हमें यहाँ पे लाया, तुम्हारी वजह से सारे लोग मारे गए। तब नताशा बोलती है कि मुझे भी नहीं पता था कि ऐसा हो जाएगा। और वो काउंटडाउन का टाइम है जो है वो खत्म होने वाला रहता है। तब उसी के बगल में दो बटन रहता है, दोनों का साइड, नताशा का भी और टाइलर का भी, कि या तो मुझे बचा लो या फिर उसे बचा लो। तब टाइमर खत्म होने से पहले टायलर से मी वाला बटन दबाता है और नताशा उसे बचाने वाला बटन दबाती है। लेकिन तब तक बहुत ही देर हो जाता है और टाइलर के पीछे एक कील घुसता है और उसका ब्लड निकलने की वजह से मौत हो जाता है। तब नताशा का वह दरवाज़ा खुलता है तो वह देखती है कि वह एक गाड़ी में है और वह भी रोड के बीचों बीच। तब वहाँ से वह निकल के भागती है एक टेलीफोन बूथ के पास, जहाँ पे वह पुलिस को फ़ोन करती है और सारा घटना को बताती है। लेकिन तभी पुलिस वाला का फ़ोन कट जाता है और उसमें एक आवाज़ आता है, वही escape room वाले आदमी का। और बोलता है कि मैं तुम्हें देख रहा हूँ, मैं तुम्हें हर जगह से देख रहा हूँ, चाहे तुम कहीं भी हो। अगर तुमने किसी को बताया तो तुम मारी जाओगे। और मूवी यहीं पे एंड हो जाती है। तो दोस्तों, आपको यह मूवी कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर कमेंट करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।